दोस्तों क्या prabhas इस बार कर पाएंगे कमाल? क्या मूवी सही टाइम पे दोस्तों रिलीज हो जाएगी? क्योंकि शूटिंग अभी भी चल रही है। टीजर इसका कब आएगा, टीजर का लेंथ क्या होगा, बाकी गाइस और सभी जो अपडेट्स Kalki 2898 AD से रिलेटेड आए हैं, आपका भाई इस वीडियो में दोस्तों कंप्लीटली आपको बता देगा, क्योंकि यहाँ पे लोग कर रहे हैं भाई मैसेज पहुँच रहे हैं INSTAGRAM तक। तो भाई साहब वीडियो में जुड़े रहे हैं, लाइक और सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दरअसल गाइस देखो बात ऐसी है कि लोग यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज है, उनको ऐसा लग रहा है कि मूवी ये जो है वो शायद तय समय पे 9 मई को ना आ पाए। लेकिन गाइस कल कुछ गाइस फोटो वगैरह वायरल हुआ था मेकर्स की तरफ से, जिसमें गाइस कुछ हिंट दिया गया कि मूवी अपने सही टाइम पे यानी कि तय समय पे आ जाएगी। लेकिन लोगों का जो गाइस यहाँ पे कहना है वो भी, उसमें भी लॉजिक है, क्योंकि गाइस देखो अभी इसका जो लास्ट शेड्यूल है वो शुरू हुआ है, मतलब आज गाइस कह सकते हैं कि इसका लास्ट शेड्यूल की जो शूटिंग है वो शुरू होगी, यानी कि कुछ पोर्शन अभी भी रहता है। अभी ये क्या री शूटिंग हो रही है, कुछ ऐसे पोर्शन जो सही से शूट नहीं हुए उसको री शूट किया जा रहा है, या फिर ये फाइनल ही मूवी का शेड्यूल है, पता नहीं। लेकिन गाइस इतना ज़रूर है कि शूटिंग शायद इसकी हो रही है और मे बी शायद हैदराबाद में, जहाँ तक गाइस मैं सही हूँ। लेकिन फिर लोगों के दिमाग में ये बात ठनका कि मान के चलो कि ये छोटा सा शेड्यूल भी होगा, एक हफ्ते का भी होगा, फिर भी तो आउटपुट निकलेगा और उसको फिर एडिटिंग करना होगा। मूवी का जो वीएफएक्स लोड है वो बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में अब 2 महीना ही बचा है मूवी को रिलीज़ होने में। अगर हम लोग दोस्तों फरवरी को छोड़ देते हैं, मार्च अप्रैल, फरवरी को कहाँ छोड़ देते हैं भाई साहब? हाँ फरवरी तो चला चला ही गया, 4-5 दिन बचे हैं, 4-5 दिन 20 दिन क्या, 29 तारीख का शायद महीना है, तो मार्च पूरा अप्रैल पूरा, मई के तो 9 तारीख को अगर आ रही आ रही है तो आ जाएगी। तो ऐसे में गाइज़ 2 महीना और समथिंग 15 दिन मान लो कि रहता है, तो ऐसे में क्या ये सारा काम संभव है, क्या हो जाएगा? तो गाइज़ यहाँ पे दो तरीके से गाइज़ हम लोग इसको समझ सकते हैं। पहला तो ये कि इन लोगों ने 95% जो शूट किया उसको एडिट भी कर लिया, उसके वीएफएक्स भी ऐड कर दिया, सब कुछ कर दिया है, डन है सब कुछ। तभी तो इतना कॉन्फिडेंस है यहाँ पे मेकर्स के अंदर कि हम लोग तय समय पे आ जाएंगे। नहीं गाइस, दूसरा तरीका ये होता है कि आ, पहले शूटिंग करते हैं, फिर लास्ट में एडिटिंग टेबल में पोस्ट प्रोडक्शन में मूवी जाती है। तभी तो तीन तरीके का दोस्तों यहाँ पे प्रोडक्शन होता है। प्री प्रोडक्शन जिसमें राइटिंग और लोकेशन को देखा जाता है, फिर गाइज यहाँ पे फिल्मिंग यानी कि प्रोडक्शन में आती है मूवी की शूटिंग वगैरह, फिर पोस्ट प्रोडक्शन एडिटिंग वीएफएक्स वगैरह, डबिंग वगैरह। तो गाइज इस मूवी की डबिंग भी बहुत तेज़ी से चल रही है, हमने पिछले अपडेट में आपको बताया था। तो अगर तो गाइज यहाँ पे नाइन्टी, 90 या 95% तक शूटिंग होके उसकी डबिंग वगैरह या फिर वीएफएक्स सब कुछ कंप्लीट है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगर तो गाइज यहाँ पे आ, देखें तो हम लोग जितना गाइज यहाँ पे मेकर्स की तरफ से हिंट मिल रहा है तो 9 तारीख को इसका आना तय है। तो इसका मतलब गाइज यहाँ पे पोस्टपोन की जो खबरें हैं वो शायद महज अफवाह है, वो यहाँ पे जो फैंस हैं वो थोड़े गाइस कह सकते हैं कि यार जज्बाती हो जाते हैं और उनका कहना ये है कि आप पूरी अच्छी तरीके से हंड्रेड परसेंट दो, ऐसा नहीं कि आधे पुरुष की तरह आप अपने वीएफएक्स को दिखाओ। फिर जो ट्रोलर्स हैं वो ट्रोलर आर्मी जो है गाइस prabhas की, वो बैठे हुए हैं भाई ट्रोल करने के लिए। आप लोगों को याद होगा जब इसका पोस्टर आया था तो लोगों ने कहा ये तो फोटोशॉप है, लेकिन फिर गाइस जब ग्लिम्स हमें देखने को मिला, फर्स्ट ग्लिम्स, वो हैरत अंगेज़ था, मतलब बहुत ज़बरदस्त, जिसको गाइस यहाँ पे हेटर्स ने भी अप्रिशिएशन दिया था। तो ये जो मूवी है गाइस ये ग्रांड लेवल की मूवी है। इसका समर यानी कि मई में आना गाइस मुझे लगता है कि एक ट्रीट होगा। और कहीं ना कहीं अब तो देवरा मूवी भी दोस्तों आगे बढ़ गई है, नहीं तो एक महीने के अंतराल में दो मूवी का आना तो गाइस थोड़ा सा गाइस फ़र्क तो पड़ता ही है। तो यहाँ पे तेलुगु की आप लोग कह सकते हो कि सबसे बड़ी मूवी अब सीधे तौर पे Kalki two eight two eight nine eight A D होगा, इवन हिंदी की भी कहें, क्योंकि गाइज़ यहाँ पे बताया जा रहा है कि तेलुगु से ज़्यादा पैसा स्पेंड किया जा रहा है हिंदी वर्जन में इस मूवी को प्रमोट करने के लिए। जी गाइज़ इस मूवी का जो प्रमोशन है वो ग्रांड स्केल में हिंदी सर्किट में होगा। साउथ में तो गाइज़ देखो लोग हाजिरी लगा ही देते हैं। आ, मान के चलो कि आदि पुरुष जैसी गाइज मूवी भी, मान के चलो क्या आदि पुरुष को भी गाइज देखने साउथ में तेलुगु में गाइज काफ़ी फैंस आर्मी prabhas के पहुंच गए थे, लेकिन यहाँ पे इनवाइट करना है तो हिंदी ऑडियंस को। तो देखते हैं कि गाइज मेकर्स कैसे इनवाइट करेंगे। लेकिन गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि लास्ट शेड्यूल शुरू हो चुका है। बाकी गाइज अगर हम लोग आपको और अपडेट बताएं तो बताया जा रहा है कि यहाँ पे मूवी की लेंथ तीन घंटे प्लस होने वाली है, इवन साढ़े तीन घंटे के दोस्तों बातें बताई जा रही हैं। अब अगर इसके और पार्ट्स आएंगे तो इतना लंबा क्यों, दो मिनट पचास चालीस मिनट का मुझे लगता है कि दो घंटा चालीस पचास मिनट का इसको रखना चाहिए, मुझे लगता है। और साढ़े तीन घंटे की अगर आप मूवी बनाओगे तो यहाँ पे आपको अपने मूवी को इतना इंगेजिंग करना होगा, लाइक एनिमल, बाहुबली भी दोस्तों शायद मेरे ख्याल तीन घंटे की थी। देखते हैं कि गाइज़ ये खबर सच है या झूठ, लेकिन यहाँ पे टीज़र की खबरें आ रही हैं दोस्तों। टीज़र टीज़र की बात बताई जा रही थी कि मार्च के फर्स्ट वीक में इसका ऑफिशियली टीज़र आ जाएगा, जिसका लेंथ समथिंग टू मिनट्स होगा। लेकिन गाइज़ आप लोग कह सकते हो कि यहाँ पे अभी कुछ और अपडेट्स आए हैं, उनका कहना है कि मे बी शायद एक मिनट समथिंग बीस या फिर बाईस सेकंड का गाइस इसका फर्स्ट टीज़र होने वाला है। लेकिन गाइस ये कुछ पच नहीं रहा, क्योंकि ऑलरेडी गाइस इसका जो ग्लिम्स है वो एक मिनट समथिंग सेकंड का था। तो यहाँ पे वो जल्दी से गाइस टीज़र हम लोग देखेंगे और तुरंत से भाग जाएगा वो, तो एक इम्पैक्ट नहीं पड़ पाएगा। तो गाइस यहाँ पे ऑलरेडी मूवी को रिलीज़ होने में काफ़ी कम समय है, तो मुझे लगता है कि एक लेंथी जो टीज़र है इसका होना चाहिए। फिर एक हफ्ते पहले आप अपनी मूवी के ट्रेलर को रिलीज़ करो, कोई घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन टीज़र इंप्रेसिव होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए जो लोगों को हिला के रख दे। बाकी गाइस टीज़र को आ, मार्च के फर्स्ट वीक में रिलीज़ करने की बातें बताई जा रही हैं, यानी कि गाइस यहाँ पे आठ मार्च वो डेट, स्पेसिफिक डेट बताया जा रहा है कि इस डेट को ये आ सकता है। मतलब गाइस आप लोग कह सकते हो कि मार्च के शुरुआत के हफ्ते में ये जो ऑफिशियली टीज़र है ये शायद कर सकते हैं रिलीज़। हाँ, अगर गाइस यहाँ पे वीएफएक्स वगैरह में कुछ गाइस मतलब डीले हुआ या फिर मूवी के गाइस शूटिंग में कुछ गाइस प्रॉब्लम हुआ, जो डायरेक्टर चाह चाहते हैं वैसा कुछ शूट ना हुआ, तो ये मूवी थोड़ा और गाइस कह सकते हैं कि दोस्तों मतलब आगे बढ़ सकती है, डिले हो सकती है। लेकिन अभी फ़िलहाल गाइस यहाँ पे अपडेट्स के अनुसार ये मूवी अपने तय समय पे आ रही है, जो कि 9 मई 2024 है। कितने हो गाइस आप एक्साइटेड Kalki 2898 के एडी के लिए, बताओ कमेंट में। और कहीं ना कहीं दोस्तों मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, क्योंकि यहाँ पे देखो अगर हम लोग दोस्तों देखें तो यार बहुत समय हो गया यार, कोई बहुत बड़ी मूवी आई नहीं है। फाइटर आई, उतना कुछ खासा कमाल नहीं कर पाई। इवन गाइज यहाँ पे अभी अप्रैल में देवरा भी आगे बढ़ गई है। हाँ, बड़े मियाँ छोटे मियाँ तो ज़रूर है, लेकिन कह सकते हैं कि एक इवेंट मूवी तो चाहिए ही चाहिए साउथ की तरफ से। क्या कुछ कहना आपका, कितने हो एक्साइटेड बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।